हेलो दोस्तों, welcome back. 100 days communication challenge के 25वें दिन में आपका स्वागत है। तो बात उस वक्त की है जब Bill Gates दुनिया के सबसे अमीर इंसान हुआ करते थे। तो वो एक बार किसी एक कॉलेज में लेक्चर देने पहुंचे तो उस कॉलेज के एक स्टूडेंट ने बिल से सवाल पूछा कि Bill Gates, आप दुनिया के सबसे अमीर इंसान हो, आपके पास इतनी दौलत है, इतनी शोहरत है, आपको लगता है कि दुनिया में आपसे ज़्यादा कोई अमीर है, कोई आपसे ज़्यादा रिच है? तो Bill Gates बताते हैं कि हाँ, एक इंसान है जो मुझसे भी ज़्यादा अमीर है। तो सबको हैरत में पड़ गए कि अरे Bill Gates दुनिया का इतना अमीर इंसान, इतना पैसा उसके पास, उससे ज़्यादा अमीर कौन हो सकता है? तो बिल बताते हैं कि एक बार मैं एक न्यूयॉर्क एयरपोर्ट से गुजर रहा था, तो मुझे इच्छा हुई कि मैं एक अखबार ले लूँ। तो मैं अखबार वाले के पास गया, अखबार लिया, तो मैंने अपने पॉकेट जेब में हाथ डाला तो मुझे लगा कि मेरे पास चेंज नहीं है, चेंज की कमी है। तो अखबार वाले ने कहा कि नहीं नहीं, आप ले सकते हो, ये फ्री है, मेरी तरफ से आप ले सकते हो। तो Bill Gates उस अखबार को ले लिया और चल दिए। संयोग से कुछ दिन बाद, दो तीन मंथ बाद Bill Gates का फिर उसी एयरपोर्ट में आना हुआ और फिर वो अखबार लेने के लिए पहुँचे। अखबार उन्होंने जब लिया तो फिर पॉकेट में हाथ डाला तो फिर उसके पास चेंज की कमी पड़ गई। तो Bill Gates ने अखबार रख दिया। तो अखबार वाले ने बोला कि नहीं, आप ले सकते हो, ये फ्री है। तो बिल ने मना कर दिया कि नहीं नहीं, एक बार भी मैंने आपसे लिया है फ्री में, अब नहीं लूँगा। तो Bill Gates बोले कि, तो वो बंदा बोला कि नहीं, आप ले सकते हो, ये मेरे प्रॉफिट से है, घबराइए मत, इससे मुझे कोई नुकसान नहीं होगा, आप ले सकते हो। तो Bill Gates ले लिए। तो Bill Gates बताते हैं कि उस घटना के 19 साल बाद जब मैं दुनिया का सबसे बड़ा इंसान बन गया, सबसे अमीर बंदा बन गया, तो मुझे उस इंसान की याद आई, उस अखबार वाले की याद आई। तो मैंने उसे ढूंढना स्टार्ट किया और लगभग एक डेढ़ एक डेढ़ मंथ बाद मैंने उसे ढूंढ लिया और मैंने उस आदमी से पूछा कि आप जानते हो मैं कौन हूँ? तो वह इंसान बोलता है कि हाँ, आप Bill Gates हो। तो Bill Gates बताते हैं कि आपको याद है कि आपने मुझे अखबार दिया था? तो वो इंसान बोलता है कि हाँ, मुझे अच्छी तरह से याद है, मैंने आपको दो बार अखबार दिया था। तो Bill Gates बताते हैं कि आपने जो मुझे अखबार दिया था, आपने मुझ पर जो एहसान किया था, मैं उस एहसान का बदला चुकाना चाहता हूँ। बताइए आपको क्या चाहिए, मैं आपकी ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। तो वो आदमी बोलता है कि सॉरी सर, मुझे माफ़ कीजिए, बट आप अभी जो एहसान कर रहे हैं, आपका जो ये एहसान है, ये मेरे पिछले वाले एहसान के बराबर नहीं हो सकता। तो बिल बताते हैं कि क्यों, बिल बोलते हैं क्यों? तो इंसान बोलता है कि मैं आप पर उस वक्त एहसान किया जब मैं गरीब था, मेरे पास इतना कुछ नहीं था, मैं अमीर नहीं था, और आप मुझ पर उस वक्त एहसान कर रहे हैं जब आप दुनिया के सबसे अमीर इंसान हैं। तो बताइए ये कहाँ का फेयर हुआ? आपकी जो एहसान है और मेरे जो एहसान है उसका मैच नहीं हो सकता। तो Bill Gates बोले कि उस टाइम मुझे रियलाइज़ हुआ कि ये इंसान तो मुझसे भी ज़्यादा अमीर हैं। व्हाट अ पावरफुल लेसन दोस्तों। अगर आप किसी की मदद करना चाहते हैं दुनिया में तो आप अमीर होने का वेट मत कीजिए, आपके पास जो है उससे आप मदद कर सकते हैं। रिचनेस, अमीरी, दौलत, शोहरत, फेम, ये इस बात से नहीं देखी जाती कि आपके पास कितना पैसा है, आपके पास कितना दौलत है, बल्कि इस बात से देखी जाती है कि आप लोगों की कितनी मदद करते हो, कितना एहसान करते हो और आपका दिल कितना बड़ा है। बाय द वे, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये दुनिया के सबसे अमीर इंसानों में से एक Bill Gates कह रहे हैं। तो मेरा आपसे एक सवाल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि अगर दौलत और शोहरत, फेम को इस बात से देखा जाए कि आप लोगों को कितनी मदद करते हो, आपका दिल कितना बड़ा है और आप लोगों पर कितना एहसान करते हो, तो फिर बताइए कि आप कितने अमीर इंसान हो। That's all from my side दोस्तों। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि लोग इस स्टोरी से इंस्पायर होकर और लोगों की मदद करें, ताकि ये दुनिया जीने के लिए एक बेहतर प्लेस बन सके, एक बेटर प्लेस बन सके। और मेरे इस जर्नी को सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।